धर्म नगरी चितकूट यूँ तो हर रोज भक्ती के महाल में सरवोर रहती है लेकिन वर्ष में एक बार होने वाली ये जल विहार यात्रा धर्म नगरी वासियों के अमन सुकून और भाईचारे को बढ़ावा देने के लिए की जाती है भारतिय संस्कृत और आस्था का गजब घालमेल है कहीं आस्था मोनोकॉम्नाओं की पूर्ती के लिए है तो कहीं जगत कल्यान को आज हम बात कर रहे हैं ठाकुर्जी के भक्तों की जगत कल्यान के लिए कर रहे हैं आपने क्रिश्न नगरी में तो भगवान क्रिश्ल के भक्तों की भक्ती देखी होगी भगवान क्रिश्ल की लिलाओं पर जूमते हुए देखा होगा किन्तु आज हम आपको दिखाते हैं प्रभू राम की तपोस्थली चितकूर्ट में भगवान कृष्ण के भक्तों का उत्साह कृष्ण जन्म से लेकर जल्विहार तक ठाकुर्जी की लिलाओं का आउजन बढ़ ही भक्ती भाव से विशाल रूप से किया जाता है जल्विहार यात्रा शंकर बजा से शुरू होकर शितकूर्ट रामगाट पहुंचकर मंदावी नदी में नावों से श्री कृष्ण को जल्विहार कराय जाता है और अगले दिन देशी गी का हजारों सिधालों को भंडा रख लाय जाता है अगले जाता है आई आख को रूबरू कराते हैं ठाकूर्जी के अनन्य भक्त प्रख्याद जियोतिश पंडित नरायन दर्तिर पाठी से जो ठाकूर्जी की उपास्ना जगत करने आख यो प्रकति को बचाने के लिए करते हैं ठाकूर्जी की भव शुभायात्रा और मंदाटनी के राम घाट में जल विहार क्लिणा कराकर प्रभू से इस धर्थी की रक्षा करने की दुआएं मांगते हैं जिससे क्रिशी को बचाया जा सके अतिवर्ष्टी से बचाया जा सके और जन्मानस खुश रहें आयोजन मंदल के इलावा शर्धालू भी इस आयोजन बढ़ चल कर हिस्सा लेते हैं क्या पुरुश क्या महिलाएं बच्चे भी प्रभू क्रिशन के भक्ती में भाव विभोर होकर खुब जूमते हैं जिला मुखहले करवी शंकर बजार में 25 वर्षों से श्री क्रिशन की लिलाओं का आयोजन कर रहे पंडित नरायन रत रिपाठी जी कई वर्षों से भगवान केशल की जन्मोसों से लेकर जल विहार के लिला तक बेहत उत्सा के साथ मनाते चले आ रहे हैं जिसमें नगरवासी और ठाकुल जी के भगत बहुती उत्सा पूरोग शामिन को कारेकम को सफल मनाते हैं कल्याणा था है कि उत्स देश पर ये कारकमायोजित है और सारे नगर को समर्पित है अच्छे लोगों को समर्पित है बुद्धी जीवों को समर्पित है आप लोगों को सब के सायोग मिलता रहेगा ये कारकम दिनों दिनाग बढ़ता रहेगा ठाकुल जी करपा हम लोगों पर बराबर बनी रहेगी